इस साल 19 अगस्त 2023 को हरियाली तीज है। हर साल यह पर्व सावन माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इसे अखंड सौभाग्य की प्राप्ति वाला व्रत माना जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं पति की आरोग्यता और सुखी जीवन के लिए निर्जल व्रत रखती हैं। वहीं कुंवारी लड़कियां भी अच्छे वर की कामना के साथ इस व्रत को रखती हैं। इस दिन माता पार्वती और भगवान शिव की विधि पूर्वक पूजा की जाती है। वहीं यदि आपके वैवाहिक जीवन में किसी तरह की समस्या आ रही है या विवाह में देरी हो रही है तो आपको हरियाली तीज व्रत के दिन कुछ उपाय करना चाहिए। चलिए जानते हैं वे उपाय क्या हैं जो आपको हरियाली तीज के दिन करने हैं। इससे आपका शीघ्र विवाह होने के योग जल्दी बन जाएंगे। यदि किसी शादी योग कन्या के विवाह में देरी हो रही है तो उसे हरियाली तीज का व्रत जरूर करना चाहिए। मान्यता है कि हरियाली तीज का व्रत करने से जल्द विवाह के योग बनते हैं। हरियाली तीज व्रत के दिन हरे रंग के वस्त्र धारण करें। केला वह केले के पौधे को मंदिर में लगाएं। साथ ही मां पार्वती और शिव जी के समक्ष शुद्ध घी का दीपक जलाकर अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए प्रार्थना करें। यदि किसी कन्या की शादी में बार-बार बाधाएं आ रही, बात बनते बनते बिगड़ती है, तो हरियाली तीज के दिन आप विधि विधान के साथ माता गौरी की पूजा करें। पूजन के दौरान मां गौरी को लाल चुनरी और श्रृंगार की सामग्री चढ़ाएं। साथ ही जल्द शादी की कामना करें। बहुत जल्द ही आपकी शादी के योग बनेंगे। शुक्र ग्रह विवाह से संबंधित होता है। ऐसे में हरियाली तीज के दिन शुक्र मंत्र का जप करना फायदेमंद हो सकता है। इस दिन ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः मंत्र का जाप करें। निश्चित ही आपकी जल्द शादी के योग बन जाएंगे। यदि आपकी शादी किसी न किसी कारण से बार-बार टल रही है तो हरियाली तीज के दिन विष्णु जी को हल्दी का तिलक जरूर लगाएं और अपने मस्तक पर भी तिलक लगाकर पूजा करें। इस उपाय से आपके विवाह की सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी। बताए गए उपाय करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि हरियाली तीज के दिन वैसे भी शिव जी और माता पार्वती की पूजा की जाती है। इन उपायों से अगर आपके विवाह के योग बन जाते हैं तो जरूर इन उपायों को एक बार जरूर करें।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।